वही प्रियंका गांधी गई।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। अभी कुछ ही महीनों में जो है Uttar Pradesh में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और ऐसे में जितनी भी पार्टियां हैं वो सभी अपने तरफ से दमखल झोंक रही है और जितनी हो सके जो लोग हैं उन्हें अपनी तरफ लुभाने की कोशिश कर रही है। और ऐसा ही कुछ Congress के तरफ से भी देखने के लिए मिल रहा है। Congress भी इस बार चुनाव को देखते हुए काफी ज्यादा एक्टिव नजर आ रही है, लेकिन हमेशा की तरह Congress का पासा उसके ऊपर उल्टा पड़ता नजर आता है। आपको बता दें कि Congress द्वारा खासकर Priyanka Vadra द्वारा आयोजित एक मैराथन दौड़ जो कि झांसी में होनी है, वहां पर जो है प्रियंका यानी Congress के द्वारा आयोजित मैराथन दौड़ में Modi और Yogi के नारे लगाए गए। सैकड़ों की तादाद में आई वहां पे छात्राओं ने जोर और शोरों से Yogi और Modi के नारे लगाए। आप सोच होंगे कि आखिर ऐसा क्या, आपको बता दें कि इस तरीके का माहौल जो है देखने के लिए मिला है वो भी पहली बार और ठीक चुनाव से पहले, जो कि साफ तौर पर दर्शाता है कि आखिर Uttar Pradesh की जनता की पसंद कौन है, खासकर युवाओं की पसंद कौन है, क्योंकि वहां पर सैकड़ों की तादाद में छात्राएं थी और ये Congress द्वारा आयोजित मैराथन रैली थी और यहाँ पर Yogi और Modi के नारे जो है सैकड़ों छात्राएं एक साथ लगा रही थी। यानी मंजर कैसा होगा इसकी सिर्फ कल्पना ही की जा सकती है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि Uttar Pradesh में चुनाव से पहले पार्टियों की बात छोड़िए, अब Uttar Pradesh के युवा छात्र छात्राएं जो है वही Congress को नहीं चाहते हैं, वही Congress को अब भगाने के पीछे लग चुके हैं। अब आपको बताते हैं कि आखिर Congress द्वारा आयोजित मैराथन दौड़ में Yogi और Modi के नारे लगने के पीछे का कारण क्या है। दरअसल यहाँ पर जो आपको बता दें कि झांसी में एक मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया, वो भी Congress की तरफ से। यहाँ पर जो प्लानिंग थी वो इस कदर थी कि Priyanka Vadra जो है वो एक स्लोगन आजकल देती हुई नजर आती है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, और इसी का अंदाजा लगाया गया था। कई सारी सैकड़ों छात्राओं को जो है यहाँ पर बुलाया गया। मैराथन दौड़ को तो पता नहीं, लेकिन यहाँ पर जमकर जो है प्रदर्शन, विरोध प्रदर्शन देखने के लिए मिला। मैराथन में भाग लेने वाली सैकड़ों प्रतिभागी छात्राओं ने मंच के सामने आके पहले चीटिंग हुई चीटिंग हुई के नारे लगाए और जब सुनवाई नहीं हुई तो करीब एक घंटे बाद छात्राओं ने Modi और Yogi के नारे जोरों शोरों से लगाने शुरू कर दिए। आपको बता दें कि पूरी मैराथन में अव्यवस्था जो है हावी रही। बताते चले कि Congress में लड़की हूं लड़ सकती हूं थीम पर करीब पांच किलोमीटर की रन फॉर मणिकर्णिका मैराथन करा रही थी। यानी ये जो स्लोगन था ये मेन थीम था। पांच किलोमीटर की दौड़ होने वाली थी और मैराथन राजा गंगाधर राव कला मंच से शुरू होनी थी।
आपको बता दें कि अव्यवस्थाओं का आलम यह रहा कि बिना हरी झंडी के ही वहां पे जो छात्राएं हैं उन्होंने 400 मीटर की जो रेस है वो लगा ली और इसके बाद वापस उन्हें जो है शुरुआती लाइन के पास भेजा गया। दूसरी बार भी बिना हरी झंडी के जो छात्राएं हैं वो दौड़ पड़ी और फिर से वापस उन्हें वहां लाया गया। अब यहाँ पर आपको बता दें कि हरी झंडी के छात्राओं के मैराथन दौड़ तो शुरू की थी, अब इसके बाद वापस जब उन्हें लाया गया और दौड़ के लिए बात शुरू हुई तो वहां पर विरोध प्रदर्शन होने लगे। आपको बता दें कि इलाइट चौराहा, जेल चौराहा, झेकन बाग, खंडेरवाल गेट, मिनारवा, पंचकुलाई होते हुए मैराथन वापस राजा गंगाधर राव कला मंच पर समाप्त हुई है। यानी एक पूरा सर्कल राउंड जो है इस मैराथन में लगाया गया है। आपको बता दें कि मैराथन के जो पहली विजेता है उसे स्कूटी, दूसरी प्रतिभागी को सौ जो है जो है स्मार्टफोन देना था और तीसरे स्थान पर जो प्रतिभागी आती उन्हें जो है सौ फिटनेस हैंड बैग दिए जाने थे। कार्यक्रम शुरू तो हुआ लेकिन मंच के सामने सैकड़ों छात्राएं पहुंच गई और चीटिंग हुई के नारे लगाने लगी। आपको बता दें कि छात्राओं का आरोप था कि यहाँ पर जो विजेता बनाया गया है ये गलत तरीके से विजेता का चुनाव किया गया है, इसमें चीटिंग हुई है। जिसके बाद कार्यक्रम संयोजक जो थे यूपी Congress कमेटी के महासचिव, उन्होंने मंच में कहा कि हमारे पास वीडियो है जिसे हम जो है चला देते हैं और वीडियो में आप साफ तौर पर देख लीजिए कि आखिर विजेता कौन हुआ है और यहाँ पर कोई भी चीटिंग नहीं हुई है। आपको बता दें कि छात्राओं जो है वो तब भी इस बात से संतुष्ट नहीं हुई और इसके बाद भी विरोध प्रदर्शन वहां पर जारी रहा। वहां पर छात्राओं ने भारी विरोध के बाद वहां पे आलम कुछ ऐसा बन गया कि मंच के करीब आती चली गई और इसके बाद वहां पर जितने भी Congress के नेता थे वो धीरे धीरे खिसकते चले गए वहां से और वहां पर एक भी नेता मौजूद नहीं आया। और इसके बाद नेताओं के चले जाने के बाद भी छात्राओं में इतना ज्यादा आक्रोश देखने के लिए मिला कि वो लगातार वहां पर प्रदर्शन जारी रखा, उन्होंने लगातार प्रदर्शन वो करती रही। आपको बता दें कि विरोध के दौरान जो है छात्राएं मंच पर भी पहुंच गई और जमकर हंगामा किया। तब जल्दीबाजी में मैराथन की विजेता जो है छाया ठाकुर को उन्हें जो है स्कूटी दिया गया। छाया ठाकुर जो है विजेता हुई थी, उन्हें स्कूटी दिया गया और दूसरे स्थान पर विजेता रही प्रतिभागी को स्मार्टफोन बांटे गए। तीसरे स्थान पर जो प्रतिभागी थी उन्हें जो है हैंडबैग जो है फिटनेस बैग देना था उन्हें बांटा गया। और इसके बाद जो है मेडल भी जो है बांटने जाने थे, सर्टिफिकेट बांटे जाने थे। तकरीबन एक हज़ार मेडल और सर्टिफिकेट का जो है पूरा इंतजाम किया गया था, जो कि जिन लोगों ने भी इस मैराथन में भाग लिया है उन सभी को मेडल और सर्टिफिकेट दिए जाने थे। लेकिन आलम ऐसा था जो है अवस्था इतनी खराब थी वहां पर कि वहां पर जो मेडल बांटने के लिए जो नेता थे वहां मेडल तो बटे नहीं, मेडल के बिना बांटे ही नेता वहां से चले गए और मेडल को लेकर वहां पे छात्राओं के बीच लूट हो गई। जिन्होंने दौड़ लगाई कुछ उन्हें मेडल मिले, जिन्होंने दौड़ नहीं लगाई उन्होंने भी मेडल लूट लिए और जिन्होंने दौड़ लगाई थी उनमें से कई लोगों को मेडल तक नहीं मिले। तो ऐसा रहा कि कई लोगों को बिना दौड़ के ही मेडल मिल गया और कई लोगों ने जहां पे दौड़ होनी थी वहां पर स्कूटी में बैठकर ही मैराथन दौड़ को कवर कर लिया।
अब आपको बता दें कि मैराथन को लेकर Congress की तरफ से वॉलंटियर लगाए गए थे, लेकिन छात्राओं की संख्या इतनी ज्यादा थी कि वहां पर जो है अव्यवस्था देखने के लिए मिली। पूरी तरीके से जो वॉलंटियर है वो उन्हें काबू नहीं कर पा रहे थे। इतनी भारी मात्रा में वहां पर छात्राओं का जमावड़ा देखने के लिए मिला कि Congress वहां पर इन्हें संभालने में नाकामयाब रही। आपको बता दें कि छात्राओं के झुंड में खूब धक्का मुक्की हुई और कई बार मैदान में ही छात्रा एकदम धक्का आने से गिरकर चोटिल भी हो गई। यानी साफ तौर पर यहाँ पे Congress की नाकामी देखने के लिए मिल रही है। जब आप इस तरीके से छात्राओं को निमंत्रण दे रहे हैं तो आपके पास एक एस्टिमेट, एक डाटा होना चाहिए कि कितनी छात्राएं आ सकती है और इसी के साथ ही आपकी वहां पर व्यवस्था भी उतनी ही कड़ी होनी चाहिए, क्योंकि पहले ही जो ओमिक्रॉन का खतरा है वो देखने के लिए मिल रहा है। बार बार कहा जा रहा है कि जो भारी भीड़ है वो ना जुटाई जाए और ऐसे में इतनी भीड़ को जुटा रही है Congress और साथ ही साथ वहां पे किसी तरीके की अर्थव्यवस्था नहीं है। इतनी भारी भीड़ यानी कोई भी बड़ा हादसा वहां पर हो सकता था। अगर एक गलती होती तो कई लोग जो है चोटिल हुए हैं, कई लोगों की जान भी जा सकती थी और ऐसे में इतनी बड़ी लापरवाही करती हुई Congress जो है साफ तौर पर लोगों के सामने नजर आई। आपको बता दें कि पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रदीप जैन आदित्य ने कहा कि कोई चीटिंग नहीं हुई है, हमने हर जगह चेक पॉइंट बनाए थे, बहुत भारी सैलाब था जिसकी वजह से थोड़ी व्यवस्था देखने से मिली। यानी यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि Congress के किस तरीके से जो नेता है वो एक्सक्यूज देते हुए नजर आ रहे हैं कि जन सैलाब काफी ज्यादा देखने के लिए मिला और यही कारण है कि जन सैलाब की वजह से वहां पे अव्यवस्था हो गई। यानी वो अपनी गलती नहीं देख रहे हैं कि जन सैलाब जब इतना आने वाला था उनके पास कोई डाटा अवेलेबल नहीं था, उन्हें पता नहीं था कि कितने लोग आने वाले हैं और उसके बावजूद जो है उन्होंने वॉलंटियर की तैनाती, पुलिस की तैनाती जो है काफी ज्यादा कम की थी। या तो वो अपने आप को कम आंक रहे थे या फिर उन्हें लग रहा था कि इन्हें जो है जो लोग आ रहे हैं उनकी सुरक्षा उनकी बहुत ज्यादा जिम्मेदारी नहीं है। दोनों ही मामले में Congress जो है गलत साबित होती हुई नजर आई, क्योंकि ये जन सैलाब जो उबड़ा उनके लिए नुकसानदेह साबित हो गया। Congress द्वारा आयोजित मैराथन में ही Modi और Yogi के नारे लगने लगे, क्योंकि जब Modi और Yogi का इसी तरीके का अगर शो होता है तो वहां पे भी जन सैलाब भारी मात्रा में देखने के लिए मिलता है, लेकिन अव्यवस्था देखने के लिए नहीं मिलती है क्योंकि वहां पर पुलिस की तैनाती जमकर की जाती है, वहां पे वॉलंटियर जो है प्रॉपरली ट्रेंड वॉलंटियर्स होते हैं और उनकी भी तैनाती की जाती है। जो लोग आए रहते हैं उनकी सुरक्षा को सुनिश्चित किया जाता है, जो कि Congress में देखने के लिए नहीं मिले। यहाँ पे यानी कह सकते हैं कि Congress पूरी तरीके से इस मैराथन दौड़ को करवाने में फेल रही है और साथ ही साथ जो छात्रा है, छात्रा को चोट लगी है उसके लिए भी Congress कई हद तक जिम्मेदार है। साथ ही साथ आपको बता दें कि प्रशासन जो है उन्हें इनका ये जो है Priyanka Vadra, तो उनका ये भी मन था कि लखनऊ में भी इस तरीके की मैराथन दौड़ करवाई जाए, जिसके बाद सरकार की तरफ से इस तरीके का जो मैराथन के लिए उन्हें परमिशन नहीं मिली, इजाजत नहीं मिली थी। इससे बेखबर आपको बता दें कि Congress ने इस बात का ऐलान कर दिया था और यही कारण था कि इससे बेखबर प्रदेश भर की सैकड़ों लड़कियां और महिलाएं कार्यक्रम में मुताबिक जो है चौराहा जो है वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो चौराहा जो है वहाँ पर वहाँ पर पहुँच गई और Congress ने कहा कि इतनी भीड़ की ताकत है, इसलिए डर कर सरकार ने मैराथन की परमिशन नहीं दी। यानी यहाँ पर भी वो सरकार को कह रही है कि सरकार डर गई, जबकि यहाँ पर इतनी जनसैलाब आने के बाद Congress इन जनसैलाब को नहीं झेल पाई। और यही कारण था कि वहाँ पर जो युवा जो थी, यहाँ जो छात्राएं थी, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई और उन्हें एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि Congress जैसे जो नेता वहाँ पर, जो वरिष्ठ नेता है, वो यहाँ पे उस तरीके से उनके साथ चीटिंग करते नजर आएंगे। इसीलिए पहले चीटिंग हुई, चीटिंग हुई और उसके एक घंटे बाद जब उनकी सुनवाई नहीं हुई तो Yogi और Modi के नारे जोरों शोरों से लगाए गए। Uttar Pradesh में किसका सिक्का चल रहा है ये साफ तौर पर नारों से भी साफ हो चुका है और Congress का जो पत्ता है वो किस तरीके से साफ होता हुआ नजर आ रहा है कि पार्टी और जो नेता है उनके बातें छोड़ दीजिए, अब जो युवा है वो भी उनके खिलाफ आवाज उठाते नजर आ रहे हैं। अब ऐसे में इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।